हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टूमा चैनल आशा करते हैं आप सब लोग अच्छे हूंगे मैं भी अच्छी हूं मैं दू दिन से रेसिपी नहीं डाल पा रही थी बच्चे का तब यह थो खराब है तो चलिए मैं आज आप लोगों के साथ बीन्स की एक रेसिपी शेयर करने ज साथ ले लिया हरी मिट्ची, प्याज, अध्रकु लेक लेटी है love यहां पर सरसो हूं एक चम ऐलो यहां पे पहले मैं सब चीजों को काट लेती है जो साथ ना आपको बताते हैं देखिए मैंने यहां पेन्स, अर्यमीच्ची लेसन भी चीलिया है पियाज कोड़ी और प्याज्च, लस्तन, अरद्रख, हरीमीच्ची और सरसी को पेस्ड बना लेँगे को यार में ले लेते हैं यहां पेस्ट कर लियाया इसको तो चलcono या भी सκιद ंग आन्या मैंने यहां पर सरसो का तेल गरम करने के लिए रख दिया है यह भी तेल को गरम होना देते हैं तेल हमारा गरम हो गया है अब इसमें अब हमने जो मिक्स्चर रेडी किया है इसको डाल देंगे स Arnold मिक्णा कराम कर देंगे कि यहा है अब ड्रीक कि कर दो कि को नहुंत है कि पाउड देंगे जाओ देंगे अब एक चमच नमक आदा चमच हल्दी एक चमच मेज पाउडर एक चमच जीरा पाउडर मेरे मसाले पच्चे से मिक्स कर लिया है अब इसमें थोड़ा सा पानी आड़ कर देंगे मसाला को भी हम 2-3 में के लिए तला पूरे पका लेंगे गैस को मैंने मिजियम फ्लेम पर रखा नकाला हुमारा अच्चे से पक चुका है इसमें भी हम बीन्स एक कर देंगे इसको भी मसाले के साथ अच्चे से रहा है इसको भी हम इसमें लीड लगा के तीन से चार मिट के लिए मेडियम फ्लेम पर इसको पका लेंगे मैं तीन से चार मिट के लिए इसको लेड लिए लगा के पका लिया है अभी हम इसमें दही आड कर देंगे तो तममत लेखा है को आ हम यह बेरो 9-9 इता हर। कशब्य दही को भी हम बेंच और मसाले के साथ 3-4 मिट के लिए लेड लगा कि इसको पकने देंगे मैंने आप पानी याट कर दिया है खोर असा जादा नहीं ग्रेवी नहीं बनाना देखे अब इसको हम बॉयल होने देंगे इसके बाद इसको हम निकाल लेंगे कि अब यमार अब इसको प्लेट में निकाल लेते हुगों यह हमारी सर इसको बेन रेडिया है सब्सक्राइब अगर अगर मेरे संब्सक्राइब ने हुग हों मेरे चैनल को सब्सक्राइब available यह थैंक तो मुच पर वाचिंग नेक्स वीडियो में मिलते हैं नेक्स रसिपी के साथ तब तक की लिए बाई